Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ कच्चे आम की शरबत। जी हाँ, कच्चे आम की शरबत बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी। जी चलिए बनाते हैं, लेट्स गो. ये कच्चे आम है, ये हमारे पेड़ के आम हैं और बहुत ही अच्छे लगते हैं खट्टे खट्टे कच्चे आम। आम पन्ना तो पी के आप लोग बोर हो गए होंगे। ये कच्चा आम का शरबत बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा और बहुत ही झटपट बन जाएगा और रिफ्रेशिंग ड्रिंक है। देखिए मैं दिखा रही हूँ, ये कच्चे आम है, पेड़ के ऊपर से गिरते हैं तो ऐसे क्रैक हो जाता है। कोई नहीं, अपनी घर की बात है इसलिए मैं बता रही हूँ। ऐसा क्रैक हो जाने वाले भी आम आप ले सकते हैं। इन सबको अच्छे से छील लेंगे हम लोग, छील के काट लेंगे। देखिए इस तरह से छील के काट लिया मैंने, मैंने सारे आम काट लिए। आपको जितने चाहिए आप उतना ही काट लीजिएगा। काटने के बाद इसके बाद एक मिक्सी जार लेंगे। डायरेक्ट बनाएंगे हम लोग मिक्सी से, कोई उबाल उबालने की कोई झंझट नहीं है। जितने भी आम है आप उतना मिक्सी में डाल लीजिए। मैं पूरे परिवार के लिए बना रही हूँ और फ्रिज में डाल के स्टोर कर सकते हैं आप टू डेज़ के लिए, कुछ नहीं होता। ये सूखा हुआ पुदीना था मेरे पास, आपके पास कच्चा पुदीना है तो आप डाल लीजिए। मैं सूखा पुदीना एक चम्मच डाल रही हूँ और पाँच छः आइस क्यूब्स और एक बड़ा चम्मच ये मैं चार Chat masala डाल रही हूँ ताकि उसके अंदर काला नमक सारे फ्लेवर्स आ जाए और बहुत ही टेस्टी लगेगा। और आधा चम्मच नॉर्मल नमक। और इसमें मैं आमों को डूबने जितना पानी डाल रही हूँ क्योंकि हमें शरबत जैसा पानी पानी चाहिए ना, थिक नहीं चाहिए, इसलिए आम को डूबने जितना मैं इसमें तीन चार ग्लास पानी डाल रही हूँ। आपको अगर वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। कैसा बना आपसे भी ये आम का शरबत की रेसिपी। बस ये सब डालने के बाद इन्हें मिक्सी कर लेना है। मिक्सी करके इसे अच्छे से छान लीजिएगा कोई भी छन्नी में, क्योंकि मोटा मोटा कन होगा तो निकल जाएगा। देख लीजिए मैंने मिक्सी कर दिया, मिक्सी करके छान लिया। छन्नी में कोई भी छन्नी होती है ना, हम लोग जैसे कोई भी चीज़ स्ट्रेन करते हैं नूडल्स वूडल्स, उसमें भी छोटे छोटे करने वाली रहती है, उसमें छान लीजिएगा। बस रेडी हो गया। इसे मैं ग्लास में डाल लेती हूँ। यकीन मानिए गाइस बहुत ही अच्छा लगता है और एक बूंद मीठा भी नहीं डाला है तो बहुत सेहतमंद भी है ये। बस इसको ग्लासेस में निकालिए और जितनी चाहिए इतना आइस क्यूब्स डाल लीजिए और बाकी बचा फ्रिज में रख लीजिए। दो दिन तक बहुत ही मज़ा आएगा पीने में और खाना खाने के बाद तो डाइजेस्ट में लाएगा क्योंकि इसमें Chat masala सब डाले हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। एक बार तो बनाना बनता है और बनाइएगा और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कैसा बना आपसे भी ये आम की शरबत की रेसिपी। Thanks for watching.